आपको आज मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। ये वीडियो में आपको jhandi munda tips भी दूंगा और लाइव प्रूफ गेम भी खेल के दिखाऊंगा। गेम भी देखो ना और टिप्स भी सुनना, और ये टिप्स को आप फिर दूसरे गेम में फिर आपको अप्लाई करना। और वो टिप्स जब आप गेम खेलने जाते हैं jhandi munda, उस टाइम आपको ये टिप्स बहुत मददगार होगा। आप जीतने के लिए बहुत इसको लगाएंगे, ये ट्रिक आपको वहाँ पर प्रयोग करेंगे तो फिर आपको jhandi munda जितना ही जीतना है। आप बहुत बार मैं बोलता हूँ आपको jhandi munda खेलने के लिए जब जाते हैं उस टाइम बहुत बहुत बात का ध्यान रखना पड़ता है। और वहाँ पर वो खिलाने वाला जो jhandi munda खिलाता है उसके उसने कौन सा कौन सा ट्रिक लगाता है वो ट्रिक भी देखना चाहिए, क्योंकि वो तो हम हमको लूटने के लिए वो बहुत ट्रिक लगाकर वहाँ खिलाता है। इसीलिए आपको भी वहाँ जाकर जीतने के लिए बहुत ट्रिक लगाना है। नमस्कार दोस्तों, आज आपको फिर नया वीडियो के साथ आ रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आपको फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सबसे पहले jhandi munda खेलने जाते हैं तो आप पहले jhandi munda में कितना वो होता है वो देखना पड़ेगा। उसमें लाल पान, काला पान और चीड़ी और ईट, jhandi munda, ये छः छः डाइज होता है इसमें। आपको इसमें से जब खेलने जाते हैं तो कोई ना कोई ट्रिक लगाना है वहाँ पर। जब वो खिलाने के टाइम में आपको बहुत बार देखता है वो, आप कौन सा झंडी में रखते हैं कि मुंडा में रखते हैं कि काला पान, आ, लाल पान, ईट और चिड़ी में कौन में रखते हैं वो देखता ही रहता है। और किस में ज़्यादा पैसा रखा है वो खिलाने वाला दे, देखते रहता है। और उसको वो जब ज़्यादा पैसा होने के जगह में वो नहीं पारता है। इसीलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो वहाँ पर जो थोड़ा पैसा जहाँ पर लगा हुआ है उसी में लगा कर खेलना चाहिए। और फिर आपको एक बार हार लिया तो फिर दूसरा जगह नहीं रखना चाहिए। जहाँ भी हारते हो वहीं पर एक बार दस रुपया लगा लिया तो हार गए, फिर बीस रुपया लगाओ, फिर हार गए तो तीस रुपया लगाओ, फिर हार गए तो साठ रुपया लगाओ, ऐसे करके डबल डबल करते लगाओ। जब भी आपको वहाँ पर तीन बार चार बार खाता है तो एक बार आ गया भी आप फायदे में ही हो जाओगे। जैसे दस खाया बीस रखो, बीस खाया चालीस रखो, ऐसा करके जब आता है आपको तो डबल आता है तो आप फायदे में ही हो जाएंगे।
इसीलिए आपको ध्यान में रखना है कि वो डाइज में, वो गोटी में क्या ज़्यादातर आता है। आपको दस बार देखकर वो गोटी को वो हिलाने के टाइम में कैसे हिलाता है, ये सब कुछ देखकर आपको पैसा लगाना है। वैसा ही पैसा मत लगाना है। फिर आपको वहाँ पर जब एक बार खाता है वो दस रुपया खाया तो फिर बीस लगाना है, बीस खाया तो चालीस लगाना है, इसी तरह खेलना है। पहले आपको वहाँ जाकर दस बार देखना है कितने कौन सा ज़्यादा आता है, उसके गोटी में कौन सा ज़्यादा आता है, ये देखना है। फिर आपको पैसा लगाना है। पैसा लगाता है एक बार दस रुपया खा के या बीस लगाओ, बीस खाया चालीस लगाओ, चालीस खाया अस्सी लगाओ, ऐसा करके आपका वहाँ दस बार आपको जैसे भी दस बार पाँच बार पाँच बार में आ गए, अभी डबल आने से आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसी तरह खेलना चाहिए। जैसे आपको एक बार झंडी में लगाया, फिर उसने खा दिया, फिर आपको मुंडा में गया, फिर वहाँ पर खा दिया, फिर काला पान में गया, वहाँ खा दिया, ऐसा करके फिर नहीं होगा। फिर आपको देखना है कि वहाँ पर एक बार खाया, दस खाया तो बीस लगाना है, बीस खाया तो चालीस लगाना है, ऐसा करके खेलेंगे तो आप ज़रूर जीत जाएंगे। फिर दोस्तों दूसरा प्रयोग करेंगे तो फिर आपको jhandi munda जितना ही जितना है। आप बहुत बार मैं बोलता हूँ आपको jhandi munda खेलने के लिए जब जाते हैं उस टाइम बहुत बहुत बात का ध्यान रखना पड़ता है। और वहाँ पर वो खिलाने वाला जो jhandi munda खिलाता है उसके उसने कौन सा कौन सा ट्रिक लगाता है वो ट्रिक भी देखना चाहिए, क्योंकि वो तो हम हमको लूटने के लिए वो बहुत ट्रिक लगाकर वहाँ खिलाता है। इसीलिए आपको भी वहाँ जाकर जीतने के लिए बहुत ट्रिक लगाना है। नमस्कार दोस्तों, आज आपको फिर नया वीडियो के साथ आ रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, तो आपको फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप सबसे पहले jhandi munda खेलने जाते हैं तो आप पहले jhandi munda में कितना वो होता है वो देखना पड़ेगा। उसमें लाल पान, काला पान और चीड़ी और ईट, jhandi munda, ये छः छः डाइज होता है। इसमें आपको इसमें से जब खेलने जाते हैं तो कोई ना कोई ट्रिक लगाना है वहाँ पर। जब वो खिलाने के टाइम में आपको बहुत बार देखता है वो, आप कौन सा झंडी में रख।